बसुदेव कुटुम बकम का है, सर्वधर्व संभाव का है और सार्भोमिक्ता का एक नैसरगीक दर्सन है सीव की वो पंग्ती आत्म मोक्षार्तम जगत ही ताइचो संपुर्ण बिश्व का और बानव का कल्यान और खुद के मोक्ष की कलपना हमारे अराध्य गुरु सीव ने इसी पंग्ती से अपने जीवन दर्सन की शुरुवाद की तो और यह जो देश है ना यह अध्यात्मिक्ता पर है यह कंप्लिट किसी धर्म या किसी मजभ पर अधारी देश नहीं है यह मानविय मुल्यों के लिए जाना जाता है संथ की एदी बात करूँगा तो राम क्रिस्ट्न परभंस बिवे कानंद कबीर बाल मिकी संथ रविदास हम संथ उसको कहेंगे मैं सभापति मोहदै सुरू करूँगा जाती जनगर्णा से हमारी सरकार जब थी तो उन्होंने जाती जनगर्णा का निर्ने लिया और बिहार में जब जाती जनगर्णा की सुरुआत ही ललन बाबु नहीं है अभी नहीं तो मैं उनको सुनाता तो उनमें जो सर्वे आया 98% लोगों के पास लैप्टॉप और कम्प्यूटर नहीं है 96% लोगों के पास भैकिल नहीं है और जो भैकिल है वो यवाई पर है जो भी भैकिल है लगबग 86.2% लोगों के पास एक विगास से नीचे जमीन है कटे में है धूर में है 9.2% लोग हैं जिसके पास कुछ भी जमीन नहीं है लगबग 78.7% लोग हैं जिनके पास फूस का घर है तीन का घर है भीद का घर है उसके पास पक्का मकान नहीं है ना रोजगार है ना नोकड़ी है ना खेत है मज़दूरी 280 रुपिया है और वो भी 20 दिन से जादे नहीं करोना के समय मनमोहन सिंग जी के द्वारा लाए हुए जो मज़दूरी एक्ट था उसको खत्म करके मज़दूर के ताकत को कमजोर किया गया चार सा रुपिया प्रतेक दिन बहस पहले भी हो चुकी थी कि मंड़ेगा छोड़ दीजिये मंड़ेगा का तो बजट घटा दी गई है मेरा सवाल सिधा था कि प्रधान मंत्री जी आपके SSV है वर्ड इनको भोलो करते हैं तो फिर कॉंग्रेस चलीशा और नहरू इंदरा और राहुल चलीशा बंद करिये न और अपने प्रती इमांदार बनिये न लोगों ने गट मंधन की राजदिती की और जब कटबंधन के राजदिती पर भी भरोसा नहीं रहा तो प्रधान मंत्री जी ने जेबार भाइस बाइल से लेकर मुझरा तक की बात पूरे चुनों में एक बार भी हिंदुस्तान के संभिधान की हिंदुस्तान के गरीबों की वार्ड के सबसे ज़्यादे गरीब देश पार के पिता इंकम 6,000 रुपिया उससे ज़्यादे हिंदुस्तान में लगभग 87% लोगों का जो आय अफवे है वो है पार के पिता 6,000 और लगभग जो महगाई का कारण है उसमें दलित आदिवासी अत्यंत पिछरा जो समाज के सबसे कमज़ तबके के लोग हैं उसमें मैं आपको बता दूँ कि उनके ठाली में 160 रुपिया वाला दाल नहीं है 120 रुपिया वाली सबजी नहीं है प्रधान मंत्री जी एदि इतने सा सक्त हैं तो मैं यह जरूर जानना चाहूगा की 84 करोर लोगों को 5 किलो अरवा चावल आज भी टेक्स के पैसे से क्यों देना पड़ता है मैं सर मजब बोलने अब यह साथ आट मिनट छे बार के मेरा रिक्वेस्ट है मैं उस पर कहना चाहूँगा मेरा रिक्वेस्ट है जाती जंगना पूरे देश में डवल इंजन की सरकार है यदि आप OBC से डफलत मत करिये दलितों से आप दूर मत होए मैं मेरा रिक्वेस्ट है बिहार का विशेस राज किसी भी परस्तिती में जो आपने पहली बार गांधी मैदान में कही थी और आरा की सभा में कही थी कि हम विहार को अपना बनाएंगे अप मेरा है और विहार को हर परस्तिती में विशेस राज का दर्जा देंगे और विशेस पैकेश देंगे मितला कोशी सिमानचल और मगट को हाई डेम के लिए वहां के मक्का और मकान पर अधारी किसान के लिए उस इलाके से बार की मुक्ति के लिए उस इलाके के इंफ्रास्ट्रेक्टर के लिए लेकिन अब ही तक उस पर कोई चर्चा नहीं हुई आंगन बारी आंगन बारी की बहनों की स्थिती आप देखिए आप ममता की स्थिती पॉइंट पर तो बोल रहा हूं हमको तीन मेर दीजे सर मम्ता आसा मैं वहीं कह रहा हूं सर मेरा रिक्वेस्ट क्या है मेरा रिक्वेस्ट है आपका रिक्वेस्ट बताईए कि बिहार में जो मैं आंगन बारी कि किसकी बात कर रहा हूं सर एक भी जगह डलीत और आदिवासी के में ओटी अफ नहीं है आप चलके जाज कर लीजिए जनल योजना लगबग बरबाद हो चुका है सर प्रेम संद्राइट सर मैं कंप्रूर बहुत तो रहा हूं स्माट मीटर पिजली सर दो मिन जर लूमिन घरी क mapped a कि अस्माट मीटर पिजली सर वन नेसन वन एजुक एलगए शन ओन है ए किдtic खार साराब नेसन मईर्श के जो का शरो चृट्ट तो तरूरैक विस्टरण के अ attack...